सभी किसान भाइयों को राम राम नमस्कार। मैं आपका भाई सीताराम योगी आपके अपने चैनल में आप सभी भाइयों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। हम हर रोज़ एक देसी गोवंश की वीडियो है वो आप सभी भाइयों के लिए आपके अपने चैनल पे लेके आते रहते हैं। तो आज फिर एक और शुद्ध राठी नस्ल के अंदर जो राठी चोलस्तानी ब्रीड बोलते हैं उस गोवंश की वीडियो लेके आए हैं। जो भाई अपनी राठी नस्ल के अंदर जो राठी गोवंश है उसके अंदर अपनी रुचि दिखाते हैं, जो किसान भाई है, पशुपालक भाई है, तो उन सभी भाइयों के लिए आज सबसे बेस्ट गोवंश की है जो वीडियो लेके आए हैं। तो जो भाई अपने चैनल पे आज पहली बार आए हैं तो आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो यह गोवंश है जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, फर्स्ट लैक्टेशन के अंदर बछड़ी को जन्म दिया है जी। फर्स्ट लैक्टेशन में इस गोवंश ने बछड़ी को जन्म दिया है और मुंह से चार दांत है। जो पशुपालक भाई है, जो गोवंश अपने घर पे रखते हैं, जिन्हें गोवंश के बारे में नॉलेज है, उन भाइयों को पता होगा कि जिस गोवंश की चार दांत, जो गोवंश चार दांत है उसकी उम्र क्या होनी चाहिए, तो उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही बेस्ट गोवंश है जो आज सेल के लिए उपलब्ध करवा रहे हैं। जो अडर का साइज़ है वो देख सकते हैं आप, मुठिया थन है, थनों के अंदर जो गैप है बहुत बढ़िया गैप है, एक टाइट अडर। और इस गोवंश को अभी बच्चा दिए को पाँच दिन हो चुके हैं। पाँच दिन पहले ही एक इसने सुंदर सी बछड़ी को जन्म दिया था। और अभी इस गोवंश के जो नीचे दूध है वो बारह से तेरह लीटर जो खीस तैयार है जी। जो प्रॉपर दूध आने का जो समय है पंद्रह दिन बीस दिन के अंदर जो गोवंश है दूध के ऊपर आती है, अपना पूरा दूध बनाती है, वो उस टाइम में अभी काफ़ी दिन पड़े हैं, तो अपना दूध ये इतने दिनों में तैयार कर लेगी। अभी इस गोवंश के बारह से तेरह लीटर जो खीस है वो तैयार है। तो जो किसान भाई इस गोवंश को ख़रीदने में इच्छा रखते हैं तो हमारे स्क्रीन पे दिए हुए नंबरों पे व्हाट्सअप मैसेज करके या कॉल करके इस गोवंश के बारे में अधिक जानकारी ले सकते हैं। इस गोवंश को जो भाई ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो इस गोवंश की दो से तीन समय मिल्किंग करके वीडियो कॉलिंग पे इस गोवंश को ख़रीद सकते हैं। और जो भाई अपने डेयरी फार्म पे विजिट करके इस गोवंश को अपने हाथों से दूध निकाल के देख परख के गोवंश को ख़रीदना चाहते हैं है तो हमारे डेयरी फार्म की जो लोकेशन है विलेज चुनावड़ कोठी, जिला व तहसील श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान में हमारा डेयरी फार्म स्थित है। तो जो भाई विजिट करके इस गोवंश को ख़रीदना चाहते हैं तो अपने डेयरी फार्म पे उन किसान भाइयों का मोस्ट वेलकम है।
और हमारा डेयरी फार्म है जो श्री गंगानगर रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड से मात्र चौदह किलोमीटर दूरी पे मेन हाईवे के ऊपर, पदमपुर जो हाईवे है उस पे हमारा डेयरी फार्म है। और गूगल के ऊपर हमारे डेयरी फार्म की जो लोकेशन है आपको मिल जाएगी। योगी डेयरी फार्म के नाम से हमारा डेयरी फार्म रजिस्ट्रेशन है, तो गूगल के ऊपर हमारे डेयरी फार्म की लोकेशन है वो आपको मिल जाएगी। हमारे यहाँ पे ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट की भी फैसिलिटी उपलब्ध है। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, जय गौ माता, जय गोपाल।